सस्क्राइब किजिए निगा निट्स को और बेल आइकॉन को दबा कर दुनिया वरक की ताज़ा ख़वर्याद पाईए सबसे सहे ज़िए नमस्कार दोस्तो विराट कोहली ने जमाया यादगार वंदेश तक 21 साल का सूखा किया खत्म भारत और न्यूजीलेंड के बीच खेले जा रहे वन डे मैच में विराट कोहली में वन डे करियर का 31 वान शतक जमा दिया इस सेचुरी के साथ ही विराट कोहली ने वन डे क्रिकेट में सबसे ज्यादा वन डे सेचुरी जमाने के मामले में दूसरे नमबर पर आ गए इसके साथ ही साथ कोहली की इस पारी में कुछ और भी खास बाते रही चलिए आपको बताते हैं क्या क्या है वो बाते यादगार है कोहली का ये शतक विराट कोहली की न्यूजीलेंड के खिलाफ खेली गए ये पारी बेहत खास रही क्योंकि उन्होंने अपने दो सोवे वन डे मैच में शतक जमाया इस पारी में शतक जमाने के लिए कोहली ने 111 गेंदों का सामना किया और इस दमदार पारी में उनके बले से साथ चोके और शुन्य एक शांदार च्छका भी लगाया 120 रन पर आउट होने से पहले कोहली ने 125 गेंदों का सामना किया और इस शतकी अपारी में उन्होंने नो चोके और दो च्छके भी लगाये 200 वे वन डे मैच में बनाये सबसे ज्यादा रन वन डे क्रिकेट के 200 वे मैच में शतक लगाने वाले खिलाडियों में विराट कोहली का नाम दूसरे नमबर पर आ गया है विराट से पहले ये कमाल द अफरीका के धूरधर बले बाजी ये भी डेविलियर्स ने किया था लेकिन कोहली ने मुंबई में जबरदस्त पारी खेल कर इस लिस्ट में अपना नाम दूसरे नमबर पर लिखवा लिया है हाला कि कोहली भी कहां पीछे रहने वाले हैं डेविलियर्स ने उस मैच में नाबाद 101 रन की पारी खेली थी लेकिन कोहली ने अपने इस खास मैच में 120 रन की पारी खेली एसी के साथ 200 वे वन डे मैच में सबसे ज्यादा रन बनाने का रीकॉड विराट कोहली के नाम दर्ज हो गया कोहली ने पॉंटिंग को छोड़ा पीछे इस सेचुरी के साथ ही विराट कोहली वन डे क्रिकेट में सबसे ज्यादा शतक लगाने के मामले में दूसरे नमबर पर आ गये हैं कोहली ने रिकी पॉंटिंग के 30 शतक के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया इस मैच से पहले कोहली 30 शतक जमा कर रिकी पॉंटिंग के साथ सोयुक्त रूप से दूसरे नमबर पर थे अब कोहली से आगे सिर्फ क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुल कर हैं सचिन के नाम वंडे क्रिकेट में 49 शतक लगाने का रिकॉर्ड है 20 साल का सूखा किया खत्म विराट कोहली का ये वंडे शतक इसलिए भी खास है क्योंकि उन्होंने इस से चुरी के साथ 20 साल का सूखा भी खत्म कर दिया है आपको बता दे की वंडे के मैदान पर किसी भी भारतिय बलेबाज ने वंडे क्रिकेट में 20 साल बाद शतक जमाया है इस से पहले 1996 में सचिन तेंदुलकर ने वंडे में शतक जमाया था सचिन ने दफरीका के खिलाफ खेले गए उस मैच में 114 रन की पारी खेली थी और तब के बाद से अब तक कोई भी भारतिय बलेबाज इस मैदान पर वंडे क्रिकेट में सेकड़ा नहीं जमा पाया था लेकिन कोहली ने न्यूजीलेंड के खिलाफ सीरीज के पहले मैच में शतक जमा कर इस सूखे को खत्म कर दिया आपको ये विदियो पसंद आया तो शेयर और लाइक कमेंट करें और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले लेकिन को सब्सक्राइब करना भूले